नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल cricket bulletin में। आज दोस्तों बात करते हैं कि DDCA का बड़ा फैसला, अरुण जेटली स्टेडियम के नाम से जाना जाएगा Ferozeshah Kotla. दोस्तों वो जानकारी मैं आपको पूरी बताऊंगा, लेकिन इससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना और बेल आइकन को भी दबा देना, क्योंकि मैं ऐसी cricket जगत की खबरें लेकर आता रहूँगा। अब दोस्तों बात करते हैं कि दिल्ली एवं जिला cricket संघ DDCA ने मंगलवार को Ferozeshah Kotla स्टेडियम का नाम अपने पूर्व अध्यक्ष अरुण जेटली के नाम पर रखने का फैसला किया है। अरुण जेटली का शनिवार को निधन हो गया था। इस स्टेडियम को अब अरुण जेटली स्टेडियम के नाम से जाना जाएगा। इसका नामकरण 12 सितंबर को एक समारोह में किया जाएगा। इसमें एक स्टैंड का नाम भारतीय कप्तान विराट कोहली के नाम पर भी रखा जाएगा, जिसका पूर्व में घोषणा की गई थी। DDCA अध्यक्ष रजत शर्मा ने कहा कि वह अरुण जेटली का सहयोग और प्रोत्साहन था जो कि विराट कोहली, वीरेंद्र सहवाग, Goutam Gambhir, आशीष नेहरा, ऋषभ पंत और कई अन्य खिलाड़ियों ने भारत को गौरवान्वित किया है। अरुण जेटली को स्टेडियम को आधुनिक सुविधाओं से युक्त बनाने और दर्शक क्षमता बढ़ाने के साथ विश्वस्तरीय ड्रेसिंग रूम बनवाने का श्रेय जाता है। समारोह जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में होगा, जिसमें गृह मंत्री amit shah और खेल मंत्री किरेन रिजिजू भी हिस्सा लेंगे। बता दें कि इसमें पहले Goutam Gambhir ने उपराज्यपाल अनिल बैजल को पत्र लिखकर यमुना स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स का नाम पूर्व वित्त मंत्री अरुण जेटली के नाम पर रखने का अनुरोध किया था। cricket से राजनीति के क्षेत्र में आए गंभीर इस कोशिश में लगे हुए हैं कि यमुना स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स का इस्तेमाल अंतर्राष्ट्रीय cricket मैचों के आयोजन के लिए भी हो। गंभीर ने जेटली के निधन पर शोक जताते हुए उन्हें अपने पिता तुल्य बताया था। दोस्तों ये जानकारी आपको पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि मैं ऐसी cricket जगत की खबरें लेकर आता रहूँगा।